दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे गैजट्स के बारे में जो कि किसी भी इंजीनियर को काफी इंटरस्टिंग लगेंगे तो अगर आप भी एक इंजिनियर है या फिर इंजिनियर बनने वाले हैं तो बने रहेगा हमारे साथ इस वीडियो में क्योंकि यहाँ पर आपको जो गैजट्स दिखने को मिलेंगे वो रहते हैं एक से बढ़कर एक ब्यात्रीन टेक्नलोजी पर लेकिन कभी कभी कोई प्रोजेक्ट अगर किसी इंजिनियर ने डिजाइन नहीं किया है फिर भी अगर उसको रुपेरिंग का काम दे दिया जाए तो बहुत ज़दा दिक्कत होती है उसे ये पता लगाने में कि कौन सी पाइपलाइं कि धर पर है ऐसे में इस तरीके का गैजट आपके लिए काफी ज़दा योस्तोल होगा दोस्तो ये एक ऐसा स्कैनर होता है जिससे कि आप दिवार के अंदर क्या है ये सब कुछ देख सकते हैं अपने मोबाइल फोन पर इस पावर बैंक जसे दिखने वाले गैजट को आपको अपने अपसानी से दिवार के पीछे की सुचवेशन देख सकते हैं तो कमाल की रहती है इस तरीके की टेकनलोजी तो दोस्तो इसके लिए एक लाइक तो बनता ही बनता है दोस्तो Iron Man movie में आपने टोनी स्टार को देखा होगा कि किस तरीके से वो आपने Iron Man suits को design करता है यानि कि उस movie में दिखाये गए है 3D animation को कि किस तरीके से वो 3D की मदद से बहुत अच्छे से design को prepare कर पाता है और रील लाइफ में ऐसा जरूली तो possible नहीं होता लेकिन Microsoft की तरफ से आने वाला ये gadget वाकई आपके लिए इस काम को कर सकता है दोस्तों ये ऐसे lenses होते हैं जो ठीक उसी तरीके की technology पर काम करते हैं इसमें भी अब किसी भी चीज को बनाने से पहले उसकी 3D design को त्यार कर सकते हैं साथ ही आप अपने हाथों की मदद से उसको control भी कर पाएंगे जो कि अपने आप में कमाल की बात रहती है यानि कि कोई भी इंजिनर को अगर इस तरीके का gadget मिल जाता है तो वो उसकी मदद से एक से एक designs बना सकता है साथ ही उस design को reality में बदलने से पहले उसे अलग-अलग तरीकों से देख सकता है और आजमा सकता है तो इस तरीके की चीज बड़ी ही कमाल रहती है जो कि एक advanced technology का नमूना है तो बताईए आपको ये technology कैसी लगी है दूस्तो किसी भी electronic appliances को open करने की बात आये तो उसमें अलग-अलग तरीके के बहुत सारी tools की जरुवत परती है तो अगर आप भी एक ऐसी चोटी सी tool kit चा रहे हैं जिसमें वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएं साथी इसमें screen opener जैसे बहुत सारी चोटे चोटे और भी components रहेंगे जो कि electronic devices को open करने में आपके लिए मददगार सावित होंगे तो इस तरीके के gadget की मतलब से laptop, tablet, mobile phone या इस तरीके के gadgets को खोलना काफी आसान हो जाता है साथी दोस्तों इसमें आपको अलग से एक platform देखने को मिलेगा जहाँ पर square shape में छोटे-छोटे boxes बने रहते हैं जहाँ पर आप छोटे-छोटे tools को रख सकते हैं यानि कि अगर आपने mobile phone या फिर इस तरीके के gadget को कोला है तो बहुत सारे छोटे-छोटे page या छोटी-छोटी चीज़े निकलती हैं जो कि खोग न जाये इसके लिए आपको ये sections दे रखे होते हैं तो कमाल की रहती है ये toolkit जो कि खास तोरपा electronic appliances को repair करने के purpose से बनाई गई है तो अगर आप भी चाहते हैं इने order करना तो description box में आपको इनके links देखने को मिलेंगे दोस्तो वैसे तो जगय को नापने के लिए meter tapes का इस्तेमाल किया जाता है लेकिन उसकी problem ये होती है कि उससे अगर आप किसी चीज को नाप रहे हैं तो कम से कम दो लोग तो साथ में होने ही चाहिए क्योंकि एक व्यक्ति अगर tape नहीं पकड़ता है तो दूसी तरफ से वो accuracy maintain नहीं हो पाती है लेकिन अगर आप चाहें एक ऐसा gadget जिसमें ऐसी कोई भी जहनजाट ना हो और आप असानी से चीजों को नाप सकें तो ये gadget आप के लिए बहुत कमाल करेगा दोस्तो ये एक ऐसा laser powered gadget होता है जिसके दोनों साइट laser light लगी होती है और सामने की तरफ एक चोटी सी display लगी होती है जिससे कि आपको measurements दिखाई देंगी दोस्तो जैसे ही आप इसकी बटन दवाते हैं तो इससे दोनों तरफ laser निकल कर आती है और ये जिस surface से जिस surface तक जाएगी उसकी distance या आपको display पर दिखाता है साथ ही दोस्तो अगर आप चाहें तो इसकी unit भी change कर सकते हैं अपनी जरुवत के हिसाब से इसमें चीज़ को सीधी तरीके से ना पाजाए इसलिए water leveler भी दे रखे होते हैं जो कि horizontal और vertical दोनों ही shapes में रहेंगे यानि कि आप जैसे भी चाहें इस gadget का इस्तेवाल कर सकते हैं और आप इसके लिए एकड़म free रहेंगे तो अगर आप भी measurement के लिए एक ऐसा gadget चाहते हैं जिसमें कि accuracy एकड़म perfect रहे तो ये gadget आप एक बार ट्राइ करके जरूर से देखिएगा दोस्तों अगर कोई specific task करना हो computer पर तो इसके लिए आपको extra display की जरूरत होती है जैसे कि बात हो किसी project की designing की या फिर अगर आप कोई editing कर रहे हो तो एक display कम से कम और होना काफी important हो जाता है हाला कि desktop के साथ तो आप अलग-अलग monitors को attach कर सकते हैं लेकिन laptop के साथ ये problem होती है कि उसकी portability ही main होती है और अगर आप उसमें display को attach करने का सोचेंगे तो वो काफी ज़्यादा भारी भर कम हो जाएगा और उसकी portability कत्म हो जाएगी लेकिन अगर आप इस gadget को इस्तेमाल करते ही है और साथ ही साथ ये आपको dual screen प्रवाइड कराता है जिसे कि आप अपने laptop पर भी specific task कर पाएंगे दोस्तों इसके साथ आपको एक mount दे रखा होता है जिसे कि आपको अपनी laptop पर attach कर देना होता है और इस screen को आसानी के साथ आप अपने laptop से attach कर पाएंगे वहीं दोस्तों एक ऐसी display जिसे कि आप अपने laptop पर इस्तिमाल कर सकें वो भी dual screen mode पर तो कमाल कर रहेगा ये gadget आपके लिए दूस्तों अगर आप एक ऐसा printer चाहते हैं जिसके माध्यम से आप 3D डिजाइन से असानी से create कर पाएं तो ये printer आपको काफी पसंद आएगा दूस्तों वैसे तो जो 3D printer market में आते हैं वो काफी ज़्यादा costly परते हैं लेकिन आगर आप चाहें तो इस printer को budget में रहकर खरी सकते हैं और साथ ही यहाँ पर मिलेंगे आपको वो सारे options जो कि आपको कुछ ब्यातरीन printers में देखने को मिलते हैं इसमें control के लिए आपको एक छोटी सी display दे रखी होती है जिससे कि आप अपने project की सारी files को यहाँ पर read कर सकते हैं और साथी चाहे तो edit भी कर पाएंगे वहीं दोस्तों इसमें आपको एक छोटा सा card slot दे रखा होता है और अगर आप चाहते हैं इसे अपने computer से operate करना तो उसके भी options आपको इस printer के साथ देखने को मिलेंगे इस printer की portability ही इसे सबसे खास बनाती है इसे आप single hand up उठा सकते हैं यानि कि एक काफी ज़दा lightweight और size में छोटा रहेगा जिससे कि आप जब चाहें अलग-अलग तरीके के अलग-अलग designs को create करके लोगों को impress कर सकते हैं तो किसी भी engineer के लिए इस तरीके का gadget बड़े ही कमाल की बात रहती है नंबर सेकेंड DJI Phantom 4 RTX दोस्तो किसी भी engineering project के लिए काफी ज़्यादा जरूरी होता है उस पर लगाता नजर बनाये रखना और कभी-कभी ऐसा possible नहीं हो पाता है क्योंकि projects इतने बड़े-बड़े होते हैं और आप दो आखों से उन पर नजर नहीं रख सकते हैं इस तरीके के drone को जो कि कही न कहीं आपकी site पर नजर रखने के लिए आपके काम आएगा दोस्तो ये एक ऐसा drone होता है जिसे खास तो पर निगरागनी करने के लिए बनाया गया है साथी दोस्तो इसके app में आपको बहुत सारे advanced options देखने को मिल जाएंगे जो कि इसे खास बन तो इस तरीके के gadget काफी जदा मज़ेदार रहता है उन्हीं engineers के लिए जो कि बड़े बड़े projects पर काम करते हो रोबो monster EP core दोस्तो बहुत सारे engineers आज की तारिक में robotics पर काम कर रहे हैं और अगर आप भी एक learning engineer हो तो ये gadget आपको काफी कुछ सिखा सकता है दोस्तो ये एक ऐसा module द्यूल होता है जहां पर बहुत सारे आपको अलग-अलग parts देखने को मिल जाएंगे जिनसे की आप एक robot डिजाइन कर सकते हैं इसमें आपको अलग-अलग components देखने को मिल जाते हैं जिनको आपको खुदी assemble करना पड़ता है और साथी programming भी आपको खुदी करनी पड़ेगी जिससे की कहीं न कहीं programming skill develop करने में काफी ज़दा मददगार रहता है ये ये robot की मदद से आप अलग-अलग attachment fix कर सकते हैं जिससे की ये अलग-अलग तरीके की devices मना देगा जिसका इस्तेमाल आप अपने जरुवत के हिसाब से कर पाएंगे तो अगर आपको भी robotics से बहुत ज़दे information चाहते हैं या फिर उन्हें खरीदना चाहते हैं तो description box में आपको उनकी details देखने को मिल जाएंगे फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही चनल को subscribe करेगा वीडियो पसंद आए तो like करना बिलकूर मत भूलेगा नमस्कार दोस्तों जहिंद